नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 17 नवंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, क्रोधी नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, हेमंत ऋतु है, कार्तिक महीने की कृष्ण पक्ष की दूसरी तिथि है, नक्षत्र रोहिणी है, योग शिव है। दिन का जो करण है वह तैतिल है और जो रात का करण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर सत्तावन मिनट से लेकर चार बजकर उन्नीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा शाम चार बजकर उन्नीस मिनट से लेकर पाँच बजकर बयालीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से लेकर एक बजकर चौंतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा गुरु के साथ युति योग करने जा रहा है, शनि के साथ प्रतियोग करने जा रहा है, शनि के साथ केंद्र योग करने जा रहा है, बुध के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज ही के दिन रवि और हर्षल का प्रतियोग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ अष्टम भाव का जो रवि है वह प्रतियोग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। उसी प्रकार खर्चे जो होंगे उस पर थोड़ा नियंत्रण रखना आवश्यक है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। खास करके शारीरिक स्वास्थ्य से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो ज़्यादा आ सकते हैं, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है।
और दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ आपके सप्तम भाव को जो रवि है वह प्रतियोग करने जा रहा है। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल जबरदस्त देखी जाएगी। भाग्य का पूरा का पूरा साथ मिलता हुआ नजर आएगा। जो काम आप हाथ में लोगे पूरे होते हुए नजर आएंगे। सिर्फ थोड़ा सा मेंटल स्ट्रेस आ सकता है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके हेल्थ इश्यूज आने वाले दो से तीन दिनों में ज़्यादा हो सकते हैं। बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ आपके व्यय भाव का जो हर्षल है वह भी प्रतियोग करने जा रहा है। स्ट्रेसफुल डे आज आपका हो सकता है। खास करके वैवाहिक जोड़ीदार के साथ जो बातें प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है और आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है तो थोड़ा सा उसके बारे में चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। उसी प्रकार पंचम भाव में स्थित रवि के साथ लाभ भाव का जो हर्षल है वह भी प्रतियोग करने जा रहा है। दिन बहुत ही महत्वपूर्ण शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ को लाभ मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण काम आपके हो सकते हैं। कुछ अच्छी सलाह भी आपको मिल सकती है। उसी प्रकार थोड़ा मित्र परिवार जो है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों में जो गर्भवती महिला है कर्क राशि की, उन्होंने खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं वहां पर भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ चतुर्थ भाव का जो रवि है वो प्रतियोग करने जा रहा है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड आज के दिन घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, लेकिन उसके जो नतीजे हैं वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक साबित होंगे। जो भी काम अड़के हुए हैं पूरे नहीं हो रहे, आज के दिन ज़रूर हाथ में लीजिए आपके कार्य क्षेत्र से रिलेटेड।
उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में कार्य क्षेत्र में जो व्यक्ति है, सहकर्मी या फिर वरिष्ठ, उनके साथ जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है वह थोड़ी बढ़ सकती है। बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा, चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा, आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ तृतीय भाव का जो रवि है वह प्रतियोग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित हो सकता है। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो, वो काम पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। इसी प्रकार किसी को कमिटमेंट प्रॉमिसेस वाली बातों से थोड़ा दूर रहना आवश्यक होगा। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं आने वाले दो से तीन दिनों में। हालांकि आने वाले दो से तीन दिनों में आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। कमिटमेंट प्रॉमिसेस या फिर आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा, लेकिन भाग्य का काफ़ी अच्छा साथ मिलता हुआ नजर आएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उस प्रकार पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ द्वितीय भाव का जो रवि है वो प्रतियोग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन बहुत ही ज़्यादा चौकन्ना रहना होगा। खास करके स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज़्यादा सामने आ सकती है। किसी भी प्रकार के लक्षण अगर आपको दिखाई देते हैं तो उस पर तुरंत काम करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर नियंत्रण रखना काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में कटना, छिलना, फ्रैक्चर होना, इस प्रकार के अनुभव से भी आप वाकिफ हो सकते हो। तो थोड़ा सा आपको चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और चतुर्थ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ आप ही की राशि का जो रवि है वह प्रतियोग करने जा रहा है। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। खास करके आपके जो वाणी है उस पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा। शारीरिक जो आपकी बातें हैं उससे रिलेटेड कटना, छिनना, फ्रैक्चर होने इस प्रकार के अनुभव आपको सामने आ सकते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ सप्तम, आप ही के व्यय भाव में स्थित रवि के साथ आपके षष्ठ भाव का जो हर्षल है वो प्रतियोग करने जा रहा है। दिन आपके लिए काफी ज्यादा अशुभ फलदायी साबित हो सकता है। स्वास्थ्य की समस्याएं ज्यादा सामने आ सकती है। किसी भी प्रकार के अगर यदि आपको लक्षण दिखाई देते हैं तो तुरंत उस पर काम करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। उस प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय किसी भी क्षेत्र से रिलेटेड कर रिलेटेड क्यों ना हो, बिल्कुल भी नहीं करना। स्वास्थ्य की समस्याओं से भी सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ लाभ भाव का जो रवि है वो प्रतियोग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उस प्रकार भाग्य का पूरा का पूरा साथ मिलता हुआ भी नजर आएगा। हालांकि आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो उससे रिलेटेड छोटी मोटी बातें हो सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, जो गर्भवती महिला है मकर राशि की, उन्होंने स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आप ही के राशि में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। इस प्रकार चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ दशम भाव का जो रवि है वह प्रतियोग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में जो कमिटमेंट प्रॉमिसेस वाली बातें हैं वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। वास्तु से रिलेटेड किसी भी प्रकार का काम करना है तो आज के आज के दिन आप ज़रूर हाथ में ले सकते हो। उस प्रकार कार्य क्षेत्र से रिलेटेड आने वाले दो से तीन दिनों में थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा। आपके जो वरिष्ठ रहेंगे या फिर सहकर्मी होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। ये तकरार काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है, बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ आपके भाग्य भाव को जो रवि है वह प्रतियोग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम आप में ले सकते हो, वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के कमिटमेंट प्रॉमिसेस से आपको दूर रहना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार स्वास्थ्य की समस्याएं भी सामने आ सकती है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 17 नवंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।